Hello and welcome. तो इनइक्वालिटी हम REASONING का पढ़ रहे हैं और मैं आपको बताऊं आज ये इनइक्वालिटी का चैप्टर हम ख़त्म करेंगे। जितने भी कंसेप्ट्स हैं इनइक्वालिटी के रिलेटेड वो हम आपको पढ़ाएंगे। जो हमने पहले लेक्चर में आपको कुछ क्वेश्चंस देंगे वो भी आज आपको समझ में आ जाएंगे। <clears throat> और यहाँ पे ये इनइक्वालिटी जो आपके सामने ये चल रहा है ये हमने लेक्चर नंबर वन में पढ़ाया हमने आपको। यहाँ से हमने लेक्चर नंबर टू में सारी चीज़ें हम, हमने आपको बता दी। पुराने पेपर्स में आए हुए क्वेश्चंस भी हमने आपको दे दिए। आज है लेक्चर नंबर थ्री और आज हम पढ़ेंगे ईदर और का कंसेप्ट। ईदर और के कंसेप्ट्स जितने भी रिलेटेड है ईदर और के, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। और स्टैंडर्ड इनइक्वालिटी भी हम पढ़ेंगे, reverse inequality definitely true and false भी हम पढ़ेंगे। और फिर कुछ क्वेश्चंस हम आपको दे रहे हैं, ये सारे क्वेश्चंस पुराने एग्जाम्स में आए हुए हैं। कोडेड इनइक्वालिटी की जो ट्रिक है वो भी मैं आपको इसी लेक्चर में बता दूंगा। और फिर लास्ट में ये सारे क्वेश्चंस आपको करने होंगे। ये पुराने पेपर में आए हुए क्वेश्चंस है, ये पुराने पेपर्स में आए हुए क्वेश्चंस हैं। ये सब आप करोगे तो आप इनइक्वालिटी के माहिर बन जाओगे। अभी मैं आपको बताऊं, इनइक्वालिटी जो है ये BANK PO में भी है और BANKING ASSOCIATES में भी है। और इनइक्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए चैप्टर बनता है क्योंकि इससे पाँच मार्क्स आने के चांसेस होते हैं। और अगर मैं थोड़ा सा तेज़ बता रहा हूं तो थोड़ी सी स्पीड आप कम कर लीजिए, ये क्रैश कोर्स है, थोड़ा सा जल्दी जल्दी बता रहा हूं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि सारे कंसेप्ट्स आपको बताऊं क्योंकि हमारा टारगेट है पैंतीस में पैंतीस मार्क्स ले आना REASONING में। और टेंशन मत लो, बाकी चैप्टर्स भी मैं आपके कवर कराऊंगा आपके एग्जाम से पहले, ठीक है। चलिए इधर और समझ लेते हैं थोड़ा सा। अगर मैं जल्दी चलता हूं, बेसिक से ना जाता हूं, क्योंकि हमारा टारगेट है क्रैश कोर्स इस टाइम, ठीक है। लेकिन फिर भी हर एक चीज मैं समझाने की कोशिश करता हूं थोड़ा सी जल्दबाजी में। इधर और हमको पढ़ना है, इधर और देखो आपका जब भी क्वेश्चन आएगा ना, आपको क्वेश्चन ऊपर होगा कैसे। आ, कोई आया था यार, डिस्टर्ब हो गया बीच में। तो मैं कहाँ था, कहाँ था, मैं कहाँ था? हाँ, क्वेश्चन जब आता है ना, क्वेश्चन ऊपर ऐसे आता है, ऊपर होता है स्टेटमेंट, फिर उसके बाद होता है नीचे कंक्लूजन, फिर नीचे होता है आंसर्स या ऑप्शंस। आपको आंसर या ऑप्शन देना, देना पड़ता है कि कंक्लूजन नंबर वन सही है, कंक्लूजन नंबर टू सही है, बोथ सही है, नन सही है। ईदर और एक ऐसा ऑप्शन होता है जिसमें कंफ्यूजन होता है। नीदर नॉर में कोई टेंशन नहीं है, none of the above, neither nor एक ही बात है। लेकिन ईदर और एक ऐसा आंसर ऑप्शन है जिसमें टेंशन होती है। और ये मैं क्या बता रहा हूं, ये आपको लास्ट में क्वेश्चंस में समझ आएगा कि क्या होता है ऑप्शंस, लास्ट में क्या होता है स्टेटमेंट, कंक्लूजन। ओके, ईदर और समझने के लिए कि कहीं ईदर और तो आंसर नहीं है, उसके लिए आपको दिमाग में दो तीन चीजें याद रखनी है, मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले एलिमेंट्स अगर सेम हो तो ईदर और हो सकता है। कौन से एलिमेंट्स? स्टेटमेंट वाले एलिमेंट्स नहीं, कंक्लूजन वाले एलिमेंट्स अगर सेम हो तो ईदर और हो सकता है। Conclusion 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 में अगर एलिमेंट सेम हो तो ईदर और हो सकता है। जैसे एच एच डी डी, इन दो कंक्लूजन्स को एलिमेंट्स सेम है। जैसे कि I C I C, conclusion number one, conclusion number two, दोनों में एलिमेंट्स सेम है। यहां पे भी same elements I C I C है ना, यहां पे भी same elements A D A D, conclusion number one conclusion number two में सेम एलिमेंट्स है। ओके, स्टेटमेंट में नहीं, कंक्लूजन में। जब सेम एलिमेंट्स होंगे उसके बाद दो केसेस अराइज होते हैं, आपको देखना है दोनों में से कौन सा केस है। पहला केस यहां पे मैं आपको समझाता हूं, ये वाला क्या है। देखो भाई, एलिमेंट्स सेम नहीं होंगे तो इधर और कभी नहीं हो सकता। एलिमेंट्स आपने सेम देख लिए, एच डी एच डी, उसके बाद कंक्लूजन वन और कंक्लूजन टू में ईदर और आ सकता है। अब आपको एलिमेंट सेम देखने के बाद क्या करना है, मान लो ये मैं आपको पहले समझाता हूं और फिर ये वाला स्टेप मैं समझाता हूं। इधर और आपने सेम एलिमेंट देखा, ओके। अगर एक कंक्लूजन में ये सिंबल है इक्वल टू, दूसरे कंक्लूजन में ग्रेटर देन है, इन दो कंक्लूजन्स को ज्वाइन करना है और देखना है क्या वो सही है। अगर वो सही है तब इधर और है। फिर से बोलूंगा कि दो कंक्लूजन्स में से एक का इक्वल टू होना चाहिए, दूसरा ये ऑप्शन होना चाहिए, या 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 एक का इक्वल टू होना चाहिए, दूसरा ये ऑप्शन होना चाहिए। सिंपल में अगर याद रखोगे इसका मतलब इतना ही है कि एक कंक्लूजन में इक्वल टू होना चाहिए सेम एलिमेंट्स के बाद, दूसरे कंक्लूजन में ये होना चाहिए या ये होना चाहिए, एक ही बात है। एक में इक्वल टू, दूसरे में ये, एक में इक्वल टू, दूसरे में ये। अगर दो कंक्लूजन्स ऐसे हुए तो इन दोनों को ज्वाइन करना है, ज्वाइनड जो कंक्लूजन निकलेगा वो देखना है सही है कि नहीं। अगर वो सही था तब इधर और ऑप्शन आएगा। सर ये आप क्या बता रहे हो, ये अभी अप्लाई हो जाएगा जो मैंने आपको बताया। एक ही बात में से समझ में नहीं आता, जो मैंने बताया अभी अप्लाई होगा तभी दिमाग में आएगा ये। चलो दूसरी बात बताता हूं और ये भी अप्लाई कराता हूं। देखिए सेम एलिमेंट्स अगर होगा कंक्लूजन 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 में तो इधर और हो सकता है, लेकिन सेम एलिमेंट्स होने के बाद कैसे चेक करोगे कि कहीं ये वाला केस तो नहीं, कहीं ये वाला केस तो नहीं, ठीक है ना। कैसे देखो, सेम एलिमेंट्स होने के बाद आप देखोगे ऑल थ्री साइंस आते हैं कि नहीं, मगर ऑल थ्री साइंस एक ही बार आने चाहिए, दो दो बार नहीं। ये एक साइन है, ये एक साइन है, ये एक साइन है, तीनों साइन आए ना।
लेस देन भी आया, ग्रेटर देन भी आया, इक्वल टू इक्वल टू भी आया। ये हैं तीन साइंस, तीन साइंस आने चाहिए, दो दो बार नहीं। अब इक्वल टू दो दो बार आया, इसमें इधर और कभी नहीं आएगा, सिर्फ एक ही बार तीनों साइंस आने चाहिए, है ना। ये आ गया, ये आ गया, अब ऐसे फिर से आ गया, ऐसे फिर से आ गया, एक sign great, greater than, greater than, equal to, equal to, इसमें तो दो दो बार आए लेकिन दो ही साइंस आए, तीन साइंस नहीं आए। सिंपल में तीनों साइंस आने चाहिए और दो दो बार कहीं पे नहीं होना चाहिए, डबलिंग नहीं होनी चाहिए। देखो सर, कंक्लूजन में जब सेम एलिमेंट्स होते हैं तो इधर और हो सकता है कि नहीं? हाँ हाँ हो सकता है, आगे देखेंगे कैसे हो सकता है और मैं आपको ये अप्लाई भी कराऊंगा। सेम एलिमेंट्स हैं, इनके बीच में देखो क्या ऑल थ्री साइंस आते हैं। लेस देन आ गया, ग्रेटर देन भी आ गया, इक्वल टू भी आ गया। हाँ सर, तीनों साइंस है, इक्वल टू भी है, ग्रेटर देन भी है और लेस देन भी है। मतलब कि इधर और का ये वाला केस है। इस केस में क्या होता है समझो, समझो। आपने देखा सेम एलिमेंट्स कंक्लूजन में, फिर आपने देखा एक कंक्लूजन में ऐसा, एक कंक्लूजन में ऐसा, या एक कंक्लूजन में ऐसा, या एक कंक्लूजन में ऐसा, या एक ही लाइन में अगर याद रखोगे तीनों एलिमेंट्स होने चाहिए, लेस देन, इक्वल टू बी और ग्रेटर देन बी। यहां पे लेस देन है ना, ग्रेटर देन और इक्वल टू बी, तीनों साइंस आए ना। किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से तीनों साइंस आने चाहिए मेरे दोस्त। अगर ऑल थ्री साइंस आए तो इनको आप इंडिविजुअली देखोगे, इस कंक्लूजन को भी, इस कंक्लूजन को भी, दोनों क्लोज होने चाहिए, दोनों का रास्ता क्लोज होना चाहिए। मतलब कि ये दो एलिमेंट सेम हैं, इनके इंडिविजुअली आप चेक करोगे, इसको भी और इसको भी, और दोनों के रास्ते बंद होने चाहिए। स्टेटमेंट में रास्ता बंद होना चाहिए दोनों का। यहां पे अगर ये हो तो इंडिविजुअली आप चेक करोगे इसका भी और इसका भी, दोनों का रास्ता बंद होना चाहिए। यहां पे एक कंक्लूजन दूसरे कंक्लूजन को आप अलग-अलग चेक नहीं करोगे कि दोनों गलत होंगे, रास्ता, रास्ता नहीं होगा तो गलत ही होगा। आप इंडिविजुअल, आप इनको मर्ज करोगे और देखोगे ज्वाइनेड वाला ट्रू है। सर मर्ज कैसे करेंगे, इसको मर्ज कैसे करेंगे, इस वाले और इस वाले कंक्लूजन को? इक्वल टू और ग्रेटर देन होता है, ग्रेटर और इक्वल टू, इन दोनों को मर्ज कैसे करेंगे, फिर देखेंगे ट्रू है क्या, इक्वल टू और लेस देन होता है, लेस और इक्वल टू, ये हुआ मर्ज करके, ठीक है ना। जब आप मर्ज करोगे, मर्जड वाला देखोगे, देखो भाई ये हम बेसिक नहीं पढ़ा रहे हैं, थोड़ा सा एडवांस्ड ही है। मुझे बीच में कभी ऐसा मजा नहीं आता क्रैश कोर्स पढ़ाने में, क्योंकि डिटेल में हम एक एक स्टेप चढ़ते हैं, लेकिन क्रैश कोर्स में थोड़ा सा फास्ट होता है, तो अलर्ट रहना पड़ेगा बहुत ज्यादा आपको। तो समझो इस बात को <clears throat> कि, कि इन दोनों को <clears throat> join करके मर्ज करके लेस और इक्वल टू आता है, वो हमें देखना है सही है कि नहीं, ठीक है। यहां पे इनको अलग-अलग चेक करना है, इस कंक्लूजन, इस कंक्लूजन को, वो हमें देखना है इंडिविजुअली, रास्ता बंद होना चाहिए, गलत होना चाहिए। अगर रास्ता बंद है, गलत है तो इधर और है। अगर इन दोनों को मर्ज करके ज्वाइनड वाला ट्रू आ रहा है, सही आ रहा है, तो इधर और है। ये जो भी मैंने अभी तक बोला, शायद जो नए हैं उनको बकवास लगता होगा, लेकिन अभी हम आएंगे क्वेश्चंस पे और मजा आएगा। और ये थोड़ा सा हर एक एंगल मैंने उठा लिया, जो भी सवाल आएगा इसी के अंदर आएगा, इसके बाहर नहीं आ सकता। सुनिए, <clears throat> स्टेटमेंट है, कंक्लूजन है, जैसा कि आपने सीखा अभी तक आप वैसे ही करोगे ना। आप देखोगे कहीं, सबसे पहले आप इनइक्वालिटी के चैप्टर में देखोगे कहीं कंक्लूजन के जो एलिमेंट्स है वो सेम तो नहीं है। अगर वो सेम नहीं मिले तो आप अपना रास्ता अपनाओगे जो आपने अभी तक सीखा। कैसे? A to D, A to E, sir same elements तो है ही नहीं। जब सेम एलिमेंट्स है ही नहीं फिर इधर और होगा ही नहीं। फिर आपके दिमाग में आएगा कि हम अपने तरीके से करते हैं जो सर ने हमें अब तक सिखाया। क्या ए से डी जाना है और एक बार ये रास्ता देखेंगे खुला है, फिर एक बार सिंपल साइन होनी चाहिए, ये वाली, सॉरी ये वाली या ये वाली, ओके, जो मैंने आपको सिखाया। ए से डी, सर ए से बी जा सकते हैं, सी से जा सकते हैं, सर डी तक हम जा सकते हैं, और अकेला ये होना चाहिए या ये, सर वो कहीं नहीं है तो ये गलत है ना, आपको ये लगेगा ना ये गलत। अच्छा यहां पे आप क्या करोगे सर, ए से और ई के दरमियान इक्वल टू है, ऊपर भी ए और ई के दरमियान फुल इक्वल टू हर जगह होना चाहिए। ए है, ई है, equal to good, equal to good, equal to good, sir यहां पे नहीं है ना, गलत है, आप ऐसे करोगे ना। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों यहां पे ये लगता नहीं कि सेम एलिमेंट्स है, मगर हैं सेम एलिमेंट्स। ए और डी, यहां पे ए और ई, आपको लगेगा सेम एलिमेंट्स नहीं है, ए डी है, ए तो मिलता है, चलो यहां पे डी है लेकिन यहां पे ई है, सेम एलिमेंट्स तो नहीं है, लेकिन एक बार ऊपर तो देखो डी और ई एक ही है, डी और ई के दरमियान इक्वल टू है, मतलब कि हम डी के बदले ई लिख सकते हैं, ई के बदले डी लिख सकते हैं, मतलब कि डी और ई एक ही है। तो मान लो इस ई को मैं डी लिखूंगा, अब बताओ सेम एलिमेंट्स है क्या? तो ये आपको एग्जाम में ध्यान देना पड़ेगा। लगता तो नहीं है सेम एलिमेंट्स हैं, लेकिन हो भी सकते हैं। ऊपर स्टेटमेंट में एक बार देखा करो, क्या कहीं पे ये दो तो मिलते नहीं, डी और ई है ना, ई के बदले आप डी लिखोगे, डी और ई बराबर है, ई के बदले डी। अब जब ई के बदले डी आया, अब सेम एलिमेंट्स है ना, हाँ अभी ये सेम ही एलिमेंट्स है। तो देखिए ऊपर ट्रिक में कि सेम एलिमेंट्स है, चाहे आप इसको डी लिखो इसको ई लिखो, एक ही बात है, सेम एलिमेंट्स है। अब आप ऊपर ट्रिक में देखो कौन सी वाली ट्रिक है, सेम एलिमेंट्स है, देख लिया, इधर और आ सकते हैं, हाँ। अब ये वाला स्टेप आपको फॉलो करना है कि ये वाला, बताइए ये वाला क्यों? क्योंकि एक में ग्रेटर देन है, एक में इक्वल टू है, ये एक में ग्रेटर देन एक में इक्वल टू, ये है ये वाला स्टेप है ना, है ना, है ना। तो इन दोनों को मैंने ट्रिक में क्या बोला था, ज्वाइन करके ट्रू देखना है, है कि नहीं। मैंने बोला था इन दोनों कंक्लूजन्स को ज्वाइन करके ट्रू देखो है कि नहीं। अब ये कंक्लूजन्स को ज्वाइन करके ट्रू देखो है कि नहीं। चलो यहां पे डी है, इक्वल टू यहां पे ग्रेटर और इक्वल टू को ज्वाइन करेंगे तो क्या होगा, ए ग्रेटर और इक्वल टू डी या ई, एक ही बात है, डी और ई के बदले एक ही लिख सकते हो, डी है ना, यहां पे डी ही लिखो, बात खत्म। ज्वाइन किया इसको और इसको ज्वाइन करके क्या निकला, ए ग्रेटर और इक्वल टू डी। ज्वाइंट वाला देखना है कि क्या सही है, अगर सही है इधर और ऑप्शन है, देखो ए ग्रेटर और इक्वल टू डी सही है कि गलत, आप ऊपर देखो भाई, आप ऊपर देखो स्टेटमेंट में।
A greater और इक्वल टू डी क्या करना है, यहां से ही जाना है, ए से डी दरवाजा खुला है, हाँ, ए से बी, बी से सी, सी से डी, हाँ सर गए। और half equal to full equal to हर जगह होना चाहिए, फुल इक्वल टू है, फुल इक्वल टू है, हाफ इक्वल टू भी है, हाँ सर, और कम से कम एक, कम से कम एक बार हाफ इक्वल टू भी है, ये सही है। जब इनका, इनका मर्जर, जब इनकी जॉइनेड इक्वेशन, जब इनका जॉइनेड रिजल्ट सही निकलता है, ट्रू निकलता है, तो इसका ऑप्शन आंसर क्या आएगा, ईदर और। अगर सवाल अब आए कंक्लूजन ये बताए कौन सा कंक्लूजन सही है, कौन कौन सा कंक्लूजन गलत है, आप ये नहीं बोलना जैसे आपने पहले देखा गलत है सर गलत है, ना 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 ना, एलिमेंट सेम है, लगता नहीं लेकिन है एलिमेंट सेम, डी के बदले ई है, एलिमेंट सेम है, जॉइनेड भी सही निकला, तो इसका आंसर नीदर नॉर नहीं है, इसका आंसर है ईदर और, क्योंकि ज्वाइन करके हमने देखा ट्रू निकला, ईदर और निकला। अब दूसरा डी एच, डी एच, हाँ सर एलिमेंट्स तो सेम है, एलिमेंट सेम है ना। और अब आप उस तरह नहीं करोगे जिस तरह आप कर रहे हो कि एच से डी जाएंगे, एच से डी जाएंगे, एच से डी जाएंगे और देखेंगे रास्ता खुला है, बंद है, क्या है क्या नहीं है, वैसे नहीं देखोगे मेरे दोस्तों। अब आपको कैसे देखना है, ऐसे इधर और तो नहीं है। अगर इधर और वाला फॉलो कहीं पे भी नहीं होता तो अपना जो तरीका है जो आपने अब तक सीखा है वही अप्लाई करना है। ओके, एच से डी, डी से एच को छोड़ दो, मुझे ये बताओ एलिमेंट सेम है मेरे दोस्तों, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, same elements sir, same elements, D H, D H, same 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 elements. बीच में मुझे बताओ क्या ये केस है या ये केस है? सर यहां पे लेस देन भी आया, ग्रेटर देन भी आया, इक्वल टू भी आया, सर ऑल थ्री साइंस आए, मगर ऑल थ्री साइंस आए मतलब कि ये वाला केस है। अब ये वाले केस में मैंने आपको क्या बताया कि अगर एक कंक्लूजन में ऐसा है, एक कंक्लूजन में ऐसा है, मतलब कि ऑल थ्री साइंस आए, उनको आप इंडिविजुअली देखो, इसको भी और इसको भी इंडिविजुअली देखो, क्या गलत है, क्या वो रास्ता बंद है। अगर रास्ता बंद है तो, तो इधर और है, है ना। <clears throat> चलिए देखते हैं। Okay, D H, D H same elements, तीनों साइंस हैं, तीनों साइंस हैं। और ये वाला कौन सा केस है? ये शायद मेरे साथ ये वाला केस है ना, हाँ है ना, एक साइन ये, एक साइन ये, तीनों साइंस है ना, कोई भी हो, कोई भी हो, एक ही बात है, दोनों में से इंडिविजुअली आपको क्लोज्ड वे देखना है, है ना। ओके <clears throat> देखते हैं, <clears throat> individually देखना है, क्लोज्ड रास्ता होना चाहिए। एच से डी जाइए ऊपर, बंद होना चाहिए दरवाजा। एच से डी, डी, हाँ सर डी यहां है ना, बंद, बंद दरवाजा, सर इसका तो निकला बंद दरवाजा, इसका भी इंडिविजुअली क्लोज्ड वे निकलना चाहिए, तभी इधर और है मेरे दोस्तों। हाँ सर डी से एच हमको जाना है, दरवाजा बंद होना चाहिए, डी से एच, हाँ सर दरवाजा तो इधर ही बंद है, इधर भी बंद है, मतलब कि दोनों के इंडिविजुअली जब हमने दोनों कंक्लूजन को चेक किया तो क्लोज्ड वे था, जब इंडिविजुअली क्लोज्ड वे होता है तो आंसर इधर और आता है, इसीलिए यहां पे भी इधर और, यहां पे भी इधर और, मैंने आपको बताया। ओके सर आगे चलिए। <clears throat> आ, सी और आई, सर सेम एलिमेंट्स तो है ही नहीं, इसको अपने तरीके से करें क्या? मगर मेरे प्यारे दोस्तों जरा देखो तो सही, कहीं इधर और तो नहीं है, कहीं सेम एलिमेंट्स तो नहीं है। सी सी डी एक ही बात है, चलो सी डी के बदले सी लिखता हूं। आई आई जे एक ही बात है, आई जे एक ही बात है, चलो आई जे के बदले आई लिखता हूं। आया ना सी आई, यहां पे भी सी आई, मतलब कि ये सी और डी एक ही बात है, सी के बदले डी लिखे, डी के बदले सी लिखेंगे, आई और जे एक ही बात है और जे के बदले आई लिखेंगे। आया ना मेरे प्यारे दोस्तों सेम सेम एलिमेंट। अब सेम एलिमेंट आया, मुझे बताओ क्या ये वाला केस है या ये वाला केस है सेम एलिमेंट्स के बाद? सर ये तो तीनों साइंस वाला केस है, ग्रेटर देन भी आया, लेस और इक्वल टू भी आया। तीनों साइंस देखने के बाद आप मुझे बताइए क्या देखना है। तीनों साइंस देखने के बाद आपको देखना है कि इंडिविजुअली रास्ता बंद होना, इंडिविजुअली गलत नहीं होना चाहिए, इंडिविजुअली रास्ता बंद होना चाहिए, इसमें बहुत डिफरेंस है। इंडिविजुअली बंद, लेकिन जब गलत, जब रास्ता बंद होगा तो ऑब्वियसली गलत भी होगा, लेकिन फिर भी ध्यान दो इंडिविजुअली रास्ता बंद होना चाहिए। ओके, रास्ता खुला होके कभी गलत भी निकल सकता है। चलो आप ज्यादा कंफ्यूज हो जाओ, हो जाओगे। इंडिविजुअली रास्ता बंद होना चाहिए, इंडिविजुअली रोड ब्लॉक होना चाहिए, इंडिविजुअली दरवाजा बंद होना चाहिए। ओके देखते हैं सर, देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं। सी से आ जाना है, दरवाजा बंद होना चाहिए, सी है, आई है, सर खुला खुला खुला, सर दरवाजा बंद, हाँ सर इसका दरवाजा बंद है, मतलब इधर और आ सकता है, आ सकता है, दोनों का होना चाहिए मेरे दोस्तों। ओके, डी जे से डी, जे से डी, जे है और डी है यहाँ पे, जे से डी, जे से डी, जे से और डी, ओ यहाँ पे सर दरवाजा बंद है, रास्ता बंद है। पता है ना रास्ता बंद क्या होता है? मतलब इसका भी रास्ता बंद था, इसका भी रास्ता बंद था। इंडिविजुअली हमने देखा वे क्लोज्ड था, इंडिविजुअली क्लोज्ड दरवाजा था, तो इधर और आएगा इसका भी आंसर। अगर सर एक का इंडिविजुअली बंद था दूसरे का नहीं था, तो इधर और कभी नहीं आएगा। फिर क्या आएगा सर? अपने हिसाब से चेक करो जो अभी तक सीखा। सी से आ जाना है तो खुद ही देख लो कि गलत है कि सही है, तो ज़्यादा चांस है गलत ही होंगे दोनों, क्योंकि अभी हमने देख लिए है ना। ज़्यादा चांसेस होते हैं इधर और अगर नहीं आता ना तो ज़्यादा चांसेस होते हैं नीदर नॉर होने के, ये याद रखना। लेकिन फिर भी गेस नहीं लगाना, देख लेना। अब कुछ दो तीन स्टेप्स है जहाँ पे नहीं होना होगा। देखो ये हम डिटेल्ड कोर्स नहीं पढ़ रहे, बहुत कम है ये, आपको मैं बताऊं बहुत कम है, लेकिन मेरा टारगेट है बहुत कम है, थर्टी फाइव में थर्टी फाइव मार्क्स आपको दिलाना। मैं चाहता हूं इनइक्वालिटी में थर्टी फाइव में थर्टी फाइव, थर्टी फाइव मार्क्स में थर्टी फाइव आ जाए, और मेरे कुछ लेक्चर्स से, मेरे कुछ बारह तेरह चौदह फिफ्टीन लेक्चर्स से टोटल, मेरी ये एम है फिलहाल आप सभी बच्चों के लिए, ठीक है।
ओके, और मैं कोई कोना नहीं छोड़ना चाहता, लेकिन फिर भी कुछ चीजें हैं जो डिटेल में ज्यादा ही कवर हो जाती और आराम से कवर हो जाती, और जिसको कुछ भी नहीं पता उसको भी समझ आ जाता। चलिए और एक देख लेते हैं, सी आई, ये तो हमने देख लिया, इसका इधर और है। अभी मुझे बताओ, C I, C I, sir same elements है, सर सेम एलिमेंट्स है, मुझे लगता है इधर और आएगा। आप मुझे बताओ, यहां से जो केस हमने देखा वो वाला था कि यहां से जो केस है वो वाला है, मुझे बताओ सर। तीनों साइंस है ना शायद, ग्रेटर और लेस और ये भी है शायद सर, तीनों साइंस है, मतलब कि सर हम ये वाला अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों एक बार देखो, इसका इधर और कभी नहीं आएगा। क्यों? एलिमेंट्स तो सेम है, ना ही ये फॉलो होता है ना ही ये फॉलो होता है। यहां पे क्या था, एक में इक्वल टू होना चाहिए, दूसरे में ग्रेटर और, और लेस देन, है ना। यहां पे क्या था, ऑल थ्री साइंस आने चाहिए, डबलिंग नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या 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 ऑल थ्री साइंस है? है क्या? ग्रेटर देन है, लेस देन है, यहां पे फिर से ग्रेटर देन है, sorry sorry sorry, less than कहां है, ग्रेटर देन है, इक्वल टू है, यहां से फिर से ग्रेटर देन है, लेस देन कहां है, ऑल थ्री साइंस कहां पे है, इसका इधर और नहीं है। इसका आंसर क्या है, खुद ही चेक करो यार क्या है। सी से आई जाना है, दरवाजा सी से आई तक जाना है, दरवाजा तो बंद है, मतलब गलत हो गया। सी से फिर से आई जाना है, दरवाजा बंद है, गलत हो गया, नीदर और आएगा इसका आंसर, है ना। हम्म हम्म अभी और एक कंक्लूजन है, हर एक कंक्लूजन में कोई ना कोई स्टेप आप सीखते हो। देखो भाई यहां पे भी कुछ ना कुछ सीखोगे। C I C I, sir elements तो सेम है, इसका इधर और आएगा, इसका इधर और आएगा, सॉरी <clears throat> वो एलिमेंट्स तो सेम है, इसका इधर और आ सकता है। अब कौन सा केस है देखते हैं सर, देखते हैं सर, देखते हैं सर, देखते हैं। सिंबल तीन आने चाहिए या इक्वल टू एक ऐसे ऐसे आना चाहिए, है ना, है ना। ओके सर, तीनों सिंबल्स अगर आएंगे अलग अलग रास्ते देखने हैं, सही है कि अलग अलग रास्ते बंद होने चाहिए, तब इधर और है। अगर ये वाला सिंबल आया, ये आइए, तब मर्ज करके देखना है, सही होना चाहिए, मर्जड वाला, तब इधर और है। देखते हैं सर, सर इसमें ग्रेटर देन है, इक्वल टू भी है, फिर से ग्रेटर देन है सर, इसका इधर और नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अभी तो सर आपने सिखाया कि तीनों साइंस होने चाहिए, या ये वाली कंडीशन होनी चाहिए या ये वाली कंडीशन होनी चाहिए, है ना। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों इसका इधर और है। सर क्या बकवास, क्या बकवास बता रहे हो सर। देखो मेरे प्यारे दोस्तों क्यों, इसमें आपको लगता नहीं है कि तीनों साइंस नहीं है, लेकिन तीनों साइंस हैं। कैसे? देखो सी यहां पे, सी यहां पे, आई यहां पे, आई यहां पे, एलिमेंट्स का इंटरचेंज करो जरा, जरा करो जरा, सी और आई को इंटरचेंज करो इन एलिमेंट्स को। सी यहां पे लाता हूं, आई यहां पे लाता हूं। अब अगर सी यहां, सी देखो आई क्या था, ग्रेटर देन सी, अब आई क्या है, ग्रेटर देन सी, सिंबल भी चेंज हो जाएगी ना, है ना। सी पहले है, सी पहले है, आई बाद में है, आई बाद में है। अब जाके देखो तीनों एलिमेंट्स है कि नहीं।
तीनों सिंबल्स है सेम एलिमेंट्स के दरमियान के नहीं, ग्रेटर देन भी है, इक्वल टू भी है और लेस देन भी है। हाँ सर, अब तीनों साइंस हैं। तो आपको ये भी एक स्टेप याद रखना है। अभी तक हम देख रहे थे सी सी और यहाँ पे अभी तक हम देख रहे, सॉरी अभी तक हम देख रहे थे पहला सी फिर सी आना चाहिए, यहाँ पे सी के बदले सी क्योंकि डी सी सेम ही है, यहाँ पे डी, यहाँ पे डी, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए, यहाँ पे सेकंड में डी और ई के बदले डी है ना ऊपर। तो अभी तो हम देख लेते पहले पहले को हम कंपेयर कर रहे थे, लेकिन अब हमने पहली बार देखा सी यहाँ पे, लेकिन सी यहाँ पे लास्ट में, सी यहीं पे लाना है आपको। ये भी एक स्टेप याद रखना, पहले आपको एडजस्टमेंट करना है। अगर आई यहाँ पे है सेकंड स्टेप में, इन, इस कंक्लूजन में, तो आई यहाँ पे, आई यहाँ पे लाना पड़ेगा आपको, ठीक है, आपको पोजीशन वहीं की रखनी है। सी पहले है इस कंक्लूजन में तो सी यहीं पे लाना पड़ेगा। आप जरा लाओ, किसी को भी लाओ दोनों में, चलो इस साइड को लाते हैं क्या, इस साइड को लाते हैं क्या, okay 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 okay. C यहाँ पे है लास्ट में, आई यहाँ पे पहले, सी यहाँ पे लाता हूं, आई यहाँ पे लाता हूं, और ये सिंबल भी चेंज हो जाएगी क्योंकि सी है ग्रेटर और इक्वल टू आई, है ना। अब जाके देखो सेम एलिमेंट्स के बाद क्या तीनों सिंबल्स हैं? हाँ सर, ग्रेटर देन भी आ गया, लेस देन भी आ गया, इक्वल टू भी आ गया, तीनों सिंबल्स हैं, इधर और हो सकता है। कैसे कैसे इधर और हो सकता है? इंडिविजुअली हमको देखना है, दरवाजा बंद होना चाहिए, वो रास्ता बंद, सी से आ जाओ, रास्ता बंद होना चाहिए, सी है आई है, हाँ सर रास्ता तो यहाँ पे ब्लॉक है, मतलब कि इसका रास्ता बंद है, मतलब कि ये हो सकता है इधर और, इसका भी होना चाहिए तब इधर और, नहीं तो नहीं। आई से सी, हाँ सर आई से सी कहाँ तक, रास्ता तो बंद है, रास्ता बंद है तो इधर और इनका आंसर है। कंफ्यूज हो गए ना, लेकिन हर एक कंसेप्ट एक ही जगह पे बताना थोड़ा सा टफ हो जाता है। जो बेसिक वाले स्टूडेंट्स हैं इंतजार करें हमारे डिटेल कोर्स का। कंक्लूजन, कंक्लूजन <clears throat> और डिटेल कोर्स मतलब इजी वे में, क्योंकि जल्दबाजी में हम कंसेप्ट ज़्यादा ही बताएंगे कम टाइम में, लेकिन कोशिश करूंगा थर्टी फाइव बाय थर्टी फाइव। और आप नीचे कमेंट कर सकते हो जो चीज़ें समझ में नहीं आई। ए से D, okay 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 okay, same elements है, सेम एलिमेंट्स है, सेम एलिमेंट्स है, हाँ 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 हाँ। अब आप मुझे बताइए क्या ये वाला केस है कि ये वाला केस है? सर ये तो ये वाला केस लगता है, एक में इक्वल है, है ना, ये तो ये वाला केस लगता है, लेकिन देखो तो सही, देखो तो सही, इक्वल टू तो है, लेकिन दूसरे में सिर्फ ग्रेटर देन होना चाहिए या लेस देन होना चाहिए, तब हम दोनों को मर्ज करके, तब हम दोनों को मर्ज करके ज्वाइन करके देखेंगे सही है क्या नहीं। अगर ट्रू है तब इधर और है। अब कंक्लूजन में देखो तो मेरे प्यारे दोस्तों, इक्वल टू आया, दूसरे में खाली ग्रेटर देन होना चाहिए, तब हम मर्ज करते। वो मैंने ऊपर कंडीशन आपको बताई है ना, एक में इक्वल टू दूसरे में खाली ग्रेटर देन, एक में इक्वल टू दूसरे में खाली लेस देन होना चाहिए, है ना। और यहां पे यह भी मैंने आपको समझाया, एक में लेस और इक्वल टू दूसरे में ग्रेटर देन मतलब तीनों साइंस, एक में लेस देन दूसरे में ग्रेटर और इक्वल टू मतलब तीनों साइंस, और साइंस रिपीट नहीं होनी चाहिए। यहां पे अगर आप देखोगे इक्वल टू भी आया, इक्वल टू भी आया, दो बार रिपीट हुआ, तो इसका इधर और कभी नहीं होगा। इसका फिर क्या आंसर है?
देख लो भाई, ए से डी जाना है, गलत होगा शायद ऊपर क्योंकि ए से गलत है। जो मैंने आपको समझा है वो अप्लाई करो, सेकंड आंसर निकलता है इसमें, है ना। तो ये ईदर और के कंसेप्ट्स मैंने आपको समझा दिए, जितने भी ईदर और के सवाल आ सकते हैं। अभी ईदर और के कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड इनइक्वालिटी। इसमें दो केसेस आपको आ सकते हैं एग्जाम में, क्योंकि पीओ दे रहे हो ना तो एग्जाम में आ सकते हैं। <clears throat> अगर, आ, असिस्टेंट का भी जो ये BANKING ASSOCIATES हैं उसका भी अगर थोड़ा सा टफ आ गया तो वो भी आ सकता, ये भी आ सकता है उस एग्जाम में। स्टैंडर्ड इक्वलिटी में नॉट इक्वल टू केस और मिसिंग एलिमेंट केस है। देखो बहुत आसान है। नॉट इक्वल टू केस बोलता है अगर आपके स्टेटमेंट में कहीं पे नॉट इक्वल टू है, समझो इस बात को, अगर नॉट इक्वल टू है, A not equal to B का मतलब क्या है? देखो भाई ए बी के बराबर नहीं है, उसका मतलब क्या है? ए या तो बड़ा है बी से और ए छोटा है बी से, इधर ए ग्रेटर देन बी और ई ए और ए लेस देन बी, मतलब इधर और आंसर आएगा। देखो भाई क्वेश्चन है आपके सामने, स्टेटमेंट कंक्लूजन, बताओ आंसर क्या है। स्टेटमेंट ये है, कंक्लूजन ये है, कंक्लूजन में आप मुझे बताइए क्या है आंसर, पहला है कि दूसरा है। आप देखोगे सेम एलिमेंट्स है, हम्म, फिर आप देखोगे सर तीनों सिंबल्स होने चाहिए या एक में इक्वल टू दूसरे में ये या ये, मर्ज करके देखते हैं, या तीनों सिंबल अगर होंगे, तीनों सिंबल अगर होंगे तो हम इंडिविजुअली चेक करेंगे, रास्ता बंद होना चाहिए। अभी तक ये इधर और का यही तो फंडा है। अभी आप देखो ना ही इधर तीनों सिंबल्स हैं, ना ही इधर एक में इक्वल है, दूसरे में ये, दूसरे में ये। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिर्फ ग्रेटर देन और यहाँ पे लेस देन, लेकिन इसका इधर और आंसर है। ये इधर और की एक्सेप्शन है। कैसे इसका इधर और आंसर है, देखो y और z के दरमियान अगर नॉट इक्वल है उसका मतलब क्या है? उसका मतलब है या तो y बड़ा है z से और y छोटा है z से, इधर y ग्रेटर देन z और y स्मॉलर देन z, मतलब कि इधर और आ सकता है तब ऐसे जब आपका ये सिचुएशन हो, मतलब नॉट इक्वल टू केस में आप बोल सकते हो इधर और आ सकता है अगर ग्रेटर देन लेस देन है, ठीक है। ये दूर से आपको लगेगा y not equal to z, मतलब इधर y ग्रेटर देन z और y स्मॉलर देन z, दूर से आपको कंसेप्ट में भी लग सकता है। ये मिसिंग एलिमेंट केस क्या है? मिसिंग एलिमेंट केस कभी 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 ऐसा भी होता है कि आप कंक्लूजन देखते हो, ये सी मतलब कंक्लूजन, एस मतलब स्टेटमेंट, ये मैंने बताया लेक्चर नंबर वन से ही। सी से जेड जाना है, सी से तो जाएँगे सर, लेकिन जेड कहां है? कहीं नहीं है, मिसिंग एलिमेंट है। अब क्या करे, अब क्या करे, अब क्या करे? जेड यहां से हो सकता है, जेड यहां से हो सकता है, ए के इधर।
तो आपको देखना है जहां पे भी, आप एक बात याद रखना, जहां पे भी मिसिंग एलिमेंट होगा ना वहां पे इधर और होने के 99% चांसेस है। आप देख लो, देख लो, मिसिंग एलिमेंट है, मिसिंग एलिमेंट है, सी से कहां जाए, कहां जाए सर, जेड तो यहां हो सकता है, जेड तो यहां हो सकता है, अभी नहीं पता, अभी नहीं पता, जब नहीं पता तो देखो सी से क्या दरवाजा खुला है जेड की तरफ, सी से जेड जाना है, है ना। और ये भी देखो ना मेरे दोस्तों, C Z, C Z same element, same element और तीनों सिंबल है ना, ग्रेटर और लेसर, सॉरी <laughs> जल्दबाजी में बहुत कुछ मिस होता है। <clears throat> तीनों सिंबल, तीनों सिंबल, तीनों, सॉरी ओके, जल्दबाजी में इंसान थक भी जाता है। <clears throat> सी जेड, सी जेड मतलब कि एलिमेंट सेम और तीनों सिंबल ग्रेटर देन भी, इक्वल टू भी, लेस देन भी, मतलब इधर और आ सकता है। अब देखो दरवाजा बंद है क्या? हाँ सर, सी से जेड जाना है, जेड तो कहीं नहीं है, मान लो एज्यूम करो जेड यहां, एज्यूम करो जेड यहां, सी से जाओ ना सर, सी से ना ही मैं यहां जा सकता हूं, सी से मैं ना ही यहां जा सकता हूं, तो सी से जेड जाने के चांसेस नहीं है, मतलब रास्ता बंद है। हुआ ना इधर और का अप्लाई सब कुछ। सर हमें जेड से ही सी जाना है, सर सर जेड से तो सी जाऊंगा, यहां पे मान लेता हूं जेड, जेड से सी जाऊंगा, कहां जाओगे सर? जेड यहां होगा, जाओ सर से जी जाऊंगा, कहां जाओगे? मतलब कि रास्ता बंद है ना, तो इसमें भी रास्ता बंद है, इसमें भी रास्ता बंद है, इधर और है। अगर मिसिंग एलिमेंट है तब भी आप कर सकते हो। मिसिंग एलिमेंट का मतलब या तो इधर से है या तो इधर से है। सी से आप निकल नहीं सकते, वहां से आप आ नहीं सकते, रास्ता बंद है, क्लोज्ड है, सेम एलिमेंट्स है, ऑल थ्री साइंस है, इधर और इसका आंसर आएगा। अब है reverse inequality and definitely true, definitely false. Definitely true और डेफिनेटली, डेफिनेटली ट्रू और ट्रू एक ही बात है, कोई, कोई डिफरेंस नहीं, सेम। लेकिन डेफिनेटली फॉल्स और फॉल्स में huge difference, huge difference. Reverse inequality क्या होता है? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। कंक्लूजन पहले दिया होता है, स्टेटमेंट आपको बताना है कौन सा सही है इस कंक्लूजन को देख के। कुछ भी नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, रिवर्स कुछ भी नहीं है। अब देखो कंक्लूजन मैं आपको बताऊं, देखो कंक्लूजन है ना, <clears throat> ए से सी जाना है। अब आपको देखना है ए से सी आप कहां से जा सकते हो। देखो भाई पहले मुझे बताओ रिवर्स इनइक्वालिटी में इतना ही है, इतना ही पार्ट है, बताओ मुझे ए से सी जाना है, कौन सा सही है कौन सा गलत है? सर ए से सी नहीं जाऊंगा, गलत है। सर ए से सी जा सकता हूं, हाँ सर सही है। ए से सी नहीं जा सकता सर, गलत है। अच्छा ए से सी जा सकता हूं सर, सही है कि नहीं? अब वो छोटा सा मैंने बताया था, एक बार खाली ये आना चाहिए सर, वो तो आया, हाँ अब सही है। ए से सी नहीं जा सकता, गलत है। ए से सी इक्वल टू, तो ऊपर भी इक्वल टू, हमेशा इक्वल टू, नहीं सर ये गलत है। ए से सी जा ही नहीं सकता, गलत है। मतलब कि डेफिनेटली ट्रू आ गया। और रिवर्स इनइक्वालिटी भी आपने समझ ली थोड़ी सी, ऐसी रिवर्स इनइक्वालिटी बहुत आसान है। डेफिनेटली फॉल्स कहाँ पे है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और डेफिनेटली फॉल्स पे मैंने इतने सारे कंसेप्ट्स लाए हैं और, और सब आसान है, सब आसान है, एक ही ट्रिक है बस वो ये है।
ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं कि इधर और की तरह हर में एक कंसेप्ट छुपा हुआ है, ना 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 ना। एक जो मैं आपको ऊपर समझाऊं वही अप्लाई करोगे आप यहाँ पे क्वेश्चंस में, क्योंकि मुझे लगता है इस बार ज़्यादा चांसेस है डेफिनेटली फॉल्स आने की। हर बार वो सवाल तो नहीं आ सकता जो आए हुए हैं, इसीलिए देखो देखो मेरे प्यारे दोस्तों, डेफिनेटली फॉल्स के लिए बस दो स्टेप अगर आपने याद रखे, बात खत्म, कुछ भी नहीं है। डेफिनेटली फॉल्स दो स्टेप है, फिनिश, टू स्टेप्स और फिनिश। देखो क्या फॉल्स तो आपको पता है कौन सा गलत है, वो तो आप दूर से अंदाजा लगा सकते हो कौन सा गलत है। अभी आपने देखा सिर्फ ये सही था, बाकी सारे गलत है, है ना? आ, बाकी वो तो आप लगा सकते हो अंदाजा गलत कौन है। डेफिनेटली फॉल्स जो है, और मैंने ये भी बताया डेफिनेटली ट्रू और ट्रू एक ही बात है, उसमें कोई अंतर नहीं है। लेकिन डेफिनेटली फॉल्स में फॉल्स आप होने चाहिए हंड्रेड परसेंट कंफर्म। फॉल्स तो होगा ही, ऊपर से हंड्रेड परसेंट कंफर्म आप होने चाहिए कि फॉल्स ही है। फॉल्स तो होंगे ही, ऊपर से हंड्रेड परसेंट कंफर्म फॉल्स तो है, और एंड हंड्रेड परसेंट कंफर्म की कंफर्मिटी के लिए आपको ये तीन चीजें सीखनी बहुत आसान है। क्या? हंड्रेड परसेंट कंफर्म की बस एक ही स्टेप सीखना है, एक ही स्टेप सीखना है कि कोई भी गलत होना चाहिए, ऑप्शन गलत होना चाहिए, उसके बाद वे ब्लॉक नहीं होना चाहिए। बस इतना याद रखना कि ब्लॉक कहीं से रोड नहीं होना चाहिए दो एलिमेंट्स के दरमियान। जैसे कि अगर यहां से जा रहे हो तो यहां से ब्लॉक हो जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। या अगर यहां से जा रहे हो, हां दरवाजा खुला है लेकिन यहां पे ब्लॉक हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी भी तरह से ब्लॉक नहीं होना चाहिए, रिलेशन बननी चाहिए। अगर ऐसे जा रहे हो, हां हां हां, किसी भी साइड से ब्लॉक नहीं होना चाहिए, मतलब दोनों में से किसी एक साइड से खुला रास्ता होना चाहिए, किसी एक साइड से, दूसरे से तो ऑब्वियसली देखो भाई यहां से एक साइड से खुला है ना, हां यहां से तो बंद ही होगा ना ऑब्वियसली, एक साइड से कम से कम खुला होना चाहिए, शॉर्ट में किसी भी साइड से खुला होना चाहिए एक साइड में। मैं आपको बताऊंगा ये देखो यहां से तो दरवाजा बंद है लेकिन इस साइड से तो हमेशा खुला है, हाँ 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 पूरा खुला है। अब ये पूरा खुला है, ये क्या बता रहे हो आप सर, और पूरा बंद दरवाजा है, ये क्या बता रहे हो सर, ये मैं आपको बताऊंगा, समझाऊंगा। देखो ए से सी जाना है, ए से सी गलत है, ये तो हमने सही बताया था ना, ओके सही को छोड़ो, हमें दिखना है डेफिनेटली फॉल्स क्या है। ए से सी जाना है ऊपर कंक्लूजन में, हम्म, जा नहीं सकते, गलत है। ए से सी जा सकते हैं लेकिन इक्वल टू है, ऊपर इक्वल टू, ये भी गलत है। ए से सी हम्म, जा नहीं सकते, गलत है। मतलब कि आपके डेफिनेटली फॉल्स अगर सवाल आया ऐसा, आपको बताना है डेफिनेटली फॉल्स कौन है, आप बोलोगे ये भी गलत है, ये तो सही निकला, छोड़ दो इसको, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, मगर सवाल है डेफिनेटली फॉल्स बताओ, हंड्रेड परसेंट फॉल्स। उसमें आपको याद रखना है कि ब्लॉक रोड नहीं होना चाहिए।
ए से सी या सी से ए, दोनों में से ब्लॉक रोड नहीं होना चाहिए। ए से सी जा ब्लॉक रोड है यहाँ पे, या सी से ए जा ब्लॉक रोड है यहाँ पे, तो ये फॉल्स है, लेकिन डेफिनेटली फॉल्स नहीं है। डेफिनेटली फॉल्स के लिए नो ब्लॉक वे, ब्लॉक वे एक तरफ से नहीं होना चाहिए, दूसरी तरफ से, हो, से तो होगा ही। अच्छा ए से सी देखो ब्लॉक रोड है, हाँ सर यहाँ, अच्छा यहाँ से देखो सर, नहीं यहाँ से दरवाजा खुले हैं, सी और ए के दरमियान दरवाजा खुले हैं, एक साइड रोड खुला है, तो यही है डेफिनेटली फॉल्स। ब्लॉक वे नहीं होना चाहिए, एक साइड से ब्लॉक वे नहीं होना चाहिए, दूसरे साइड से तो होगा ही। अब ये सर ए और सी के दरमियान ब्लॉक रोड नहीं है, तो ये भी डेफिनेटली फॉल्स है मेरे प्यारे दोस्तों, ये भी डेफिनेटली फॉल्स है। और ये सी और ए के दरमियान पहले ही ब्लॉक हुआ रास्ता है ना, सी, सी से निकलते ही ब्लॉक हुआ, ए से निकलते ही ब्लॉक हुआ, तो ये फॉल्स है, डेफिनेटली फॉल्स नहीं है। यहाँ से रोड खुला है, डेफिनेटली फॉल्स है, यहाँ से रोड खुला है, डेफिनेटली फॉल्स है। अब इन्हीं को हम ट्रिक में देखेंगे और आगे सवाल करेंगे। और ओके, अब हम ये पढ़ेंगे, लेकिन इसको पढ़ने से पहले मैं नीचे से आऊँगा क्योंकि नीचे पहले आसान है। और एक ट्रिक और है छुपी हुई, वो है इस वाले केस पे जो मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चन में। देखो मैं नीचे से ही आता हूँ क्योंकि पहले नीचे वाले थोड़े सा आसान है, ऊपर थोड़े मुश्किल है। देखो सर, देखना है कौन सा कंक्लूजन, ये कंक्लूजन है, कौन सा कंक्लूजन सही है, कौन सा कंक्लूजन गलत है इन पांच ऑप्शंस में, यही आपको देखना है प्यारे दोस्तों। देखो आर से क्यों जाना है देखना है, हमें देखना है डेफिनेटली फॉल्स कौन है, फॉल्स निकलना चाहिए, उसके बाद हम वो अप्लाई करेंगे रास्ता वाला, ठीक है ना। आर से क्यों, आर से टी, टी से पी, पी से क्यू। हाँ सर दरवाज़ा खुला है, दरवाज़ा खुला है, आर से टी तक, आर से क्यू तक दरवाज़ा खुला है। और आपको मैं बताऊं अभी ये सही भी है, तो ये ट्रू है मेरे दोस्तों, ये ट्रू है। हमें देखना है फॉल्स के बाद डेफिनेटली फॉल्स। टी से क्यू, टी से क्यू सर ये है टी, चलो थोड़ा रिवीजन भी हो जाएगा। टी से क्यू, टी, टी से क्यू जाना है सर, टी से क्यू दरवाज़ा खुला है, और एक बार ये या ये आना चाहिए, वो आ गया सर, ये भी सही है। उसी के बाद क्यू से ओ, क्यू है ये सर, ओ है यो, ये जाते हैं सर, नहीं सर हम जा नहीं सकते सर, ये गलत है सर, ये गलत है। अब ये फॉल्स है, लेकिन क्या ये डेफिनेटली फॉल्स है वो देखने के लिए हमें देखना है क्यू और ओ के दरमियान रास्ता एक साइड से पूरा क्लोज्ड होना चाहिए, डोर ओपन हर जगह एक साइड से होना चाहिए। चलिए इधर से निकलते हैं सर, इधर से तो बंद है, चलिए इधर से निकलते हैं, इधर से तो बंद है, नहीं सर ये फॉल्स ही है, लेकिन डेफिनेटली फॉल्स नहीं है, हमारा ये आंसर नहीं है, हमें डेफिनेटली फॉल्स आंसर देना है। ओ से पी जाना है, ओ है ये सर, पी है ये, ओ से पी जाएंगे सर, दरवाज़ा बंद है, मतलब ये फॉल्स है। अब ये डेफिनेटली फॉल्स है क्या देखते हैं, यहां से या यहां से रास्ता खुला होना चाहिए, यहां से तो बंद है सर, यहां से भी बंद है, यहां से नहीं निकल सकते, यहां से नहीं निकल सकते, तो ये गलत है, लेकिन डेफिनेटली फॉल्स नहीं है। अच्छा क्यू से आर जाना है, क्यू है ये, आर है ये। सर क्यू से हम आर जा नहीं सकते, ये फॉल्स है। अब फॉल्स के बाद हमें देखना है डेफिनेटली फॉल्स है क्या, हमें देखना है इधर या इधर से रास्ता खुला होना चाहिए क्यू और आर के दरमियान, इन दोनों के दरमियान, क्यू और आर के दरमियान। चलो इधर से देखते हैं। हाँ सर, हाँ सर, रास्ता तो खुला है एक साइड से पूरा पूरा का पूरा, यहां से देखो आ सकता है, आ सकता है, आ सकता है, मतलब कि ये फॉल्स के साथ साथ डेफिनेटली फॉल्स भी है। फॉल्स के बाद आपने देखा क्या किसी भी साइड से एलिमेंट्स के दरमियान किसी भी साइड से रास्ता खुला है। बता मुझे, एच बी, एच से बी, एच से बी नहीं जा सकते, फॉल्स है। क्या ये डेफिनेटली फॉल्स है? देख लो सर, यहां से दरवाजा बंद है, यहां से दरवाजा बंद है ना, एच और बी के दरमियान पूरा दरवाजा ओपन होना चाहिए। ओके ओके, एफ से एस जाना है, सॉरी सॉरी एस ही से एफ जाना है, एस है एफ है, सर हम नहीं जा सकते, मतलब फॉल्स है। अब ये डेफिनेटली फॉल्स है क्या? क्योंकि क्वेश्चन मैंने दिया था ऊपर डेफिनेटली फॉल्स बताओ। डेफिनेटली फॉल्स के लिए हमें देखना है एफ और एस में किसी ना किसी साइड से दरवाजा खुले होने चाहिए। यहां से तो बंद है पहले ही, यहां से तो बंद है पहले ही, मतलब इसका फॉल्स है, डेफिनेटली फॉल्स नहीं है। मैंने आपको बताया डेफिनेटली फॉल्स कौन है वो बताना है। एम से ए जाना है, ये एम है, ये है, हम जा नहीं सकते, बंद है, फॉल्स है। डेफिनेटली फॉल्स है क्या? एम और ए के दरमियान रास्ता ना ही इधर से खुला है ना ही इधर से खुला है, तो सिर्फ फॉल्स है, डेफिनेटली फॉल्स नहीं है। ये आपके लिए होमवर्क है, आप ये बताओ मुझे, मैं, मैं ये बताता हूँ। एस से ही ए जाना है, एस है यहाँ पे, ए है यहाँ पे, सर हम नहीं जा सकते, दरवाज़ा बंद है, दरवाज़ा बंद है, दरवाज़ा बंद है, तो ये फॉल्स है। लेकिन डेफिनेटली फॉल्स के लिए आपको बताना है दोनों में से किसी भी साइड से, खासकर दूसरे साइड से ही होगा, ऑब्वियसली दूर से दूसरे साइड से ही होगा, दरवाज़ा खुला ही होना चाहिए ए और एस के दरमियान। देख लो, देख लो, देख लो, देख लो, हाँ सर दरवाज़ा खुला है दोनों साइड से, मतलब ये फॉल्स के साथ साथ हम गारंटी दे सकते हैं ये डेफिनेटली फॉल्स है। ओके, ये आपके लिए होमवर्क है, ये आपके लिए होमवर्क है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों एक जगह फंस जाओगे, वो है इक्वल टू वाला केस। इक्वल टू वाला केस वो एग्जाम कम ही पूछ सकता है इतने डिफिकल्ट क्वेश्चंस। आपको क्या समझना है, ये मान लो वाई से बी या बी से वाई जाना है, ये है वाई, ये है बी, है ना, एस इन दोनों को मिलाते हैं, है ना, है ना। ओके, वाई से बी जाते हैं, वाई से एस जा सकते, एस से बी नहीं जा सकते, मतलब ये फॉल्स है। डेफिनेटली फॉल्स है क्या? डेफिनेटली फॉल्स देखने के लिए हमें देखना है रास्ता कहीं से खुला होना चाहिए। वाई से एस, एस से बी तो नहीं, लेकिन बी से एस और एस से वाई तो है। डेफिनेटली फॉल्स आपको लगेगा, लेकिन ये डेफिनेटली फॉल्स नहीं है, क्योंकि समझने वाली बात यह है, समझने वाली बात यह है, इक्वल टू अगर है, एक पॉइंट और समझना जो मैं इधर बताऊंगा काफी अच्छा पॉइंट है। अगर इक्वल टू है, ऊपर अगर हाफ या फुल इक्वल टू कहीं पे भी आता है तो ये सही भी हो सकता है, डेफिनेट नहीं हो। कैसे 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 कैसे?
मान लो एस और बी बोलता है, या तो एस लेस है, लेस देन बी है या इक्वल टू है। मान लो एस इक्वल टू बी ही लिखते हैं, यहाँ पे एस इक्वल टू वाई लिखते हैं, नीचे क्या है y equal to B, y equal to S, S equal to B मतलब वाई इक्वल टू बी आ गया। ये तो ट्रू हो सकता है भाई, डेफिनेटली ट्रू नहीं है लेकिन डेफिनेटली फॉल्स भी नहीं है। अगर ये कंसेप्ट समझ नहीं आया, आया तो नीचे कमेंट करो। और मैं आपको ये बताऊं, कोडेड इनइक्वालिटी में ये ट्रिक मैं आपको नहीं बताऊंगा इधर, क्योंकि आप कोडेड इनइक्वालिटी इधर से भी निकाल सकते हो आराम से। अगर आपको ये कंसेप्ट समझना है इक्वल टू वाला और आपको ये कोडेड इनइक्वालिटी की ट्रिक भी समझनी है तो नीचे आप कमेंट करो, मैं उसके लिए एक छोटा सा वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा। <coughs> मुझे नहीं लगता उतना डिफिकल्ट आएगा सवाल जो मैंने ऊपर आपको बताया। और ये कोडेड इनइक्वालिटी के बगैर भी आप ट्रिक को अप्लाई करने के बगैर भी आप क्वेश्चन कर सकते हो। ये पेपर आया है 2016 पीओ में, और मैं आपको बताऊं कि आपको कोडेड इनइक्वालिटी आप सभी ने सीखी होगी मेरे प्यारे दोस्तों। एट the end का मतलब होता है, डॉलर का मतलब होता है A is not smaller than B, फिर ए क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल टू बी, है ना। अच्छा, एट the rate of का मतलब क्या है, A is neither smaller nor equal to B, ना ही छोटा है ना इक्वल है, फिर ना ही छोटा है ना ही इक्वल है, फिर, फिर ग्रेटर देन होगा, तो ए एट the rate of का मतलब क्या है, ए ग्रेटर देन बी, है ना। तो आप इसको डिकोड कर सकते हो अपने हिसाब से। और यहां पे भी एंड का मतलब क्या है, एंड का मतलब है neither greater than nor smaller than, तो इक्वल टू आएगा, एंड का मतलब है इक्वल टू। अच्छा, डॉलर का मतलब क्या है, डॉलर मैंने ऊपर बताया था अभी अभी, dollar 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 का मतलब है निकलेगा, फिर डॉलर का मतलब निकलेगा ग्रेटर और लेस देन। ये चीज़ें आप निकाल के, कोड निकाल के फिर आप कर सकते हो, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। अगर इसकी भी ट्रिक आपको चाहिए, क्योंकि लेक्चर बहुत लंबा हो गया, तो आप नीचे कमेंट करो, आप नीचे करो। एक ट्रिक है बहुत खूबसूरत है, अगर आप जानना चाहते हो नीचे कमेंट कर लेना मेरे दोस्तों। अभी मैं ये आपको समझाना चाहता हूं कि नीचे ये क्वेश्चंस हैं, आप इनको करो। मैं धीरे-धीरे स्क्रॉल भी करूंगा और आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम पे भी आएगी। टेलीग्राम कहाँ पे है, आ, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दूंगा, आप वहां पे जाके पीडीएफ को ले सकते हो। बहुत बार बच्चे बोलते हैं सर डिस्क्रिप्शन में आप फिर पीडीएफ का लिंक देते ही नहीं, टेलीग्राम का लिंक ही नहीं देते हो। हम जेके स्टडी फॉर सिविल सर्विस ढूंढते हैं, वहाँ पे कुछ और चैनल्स निकलते हैं जिनके 2000 1500 सब्सक्राइबर हैं। हमारे उधर शायद 9000 10000 हैं एक चैनल पे, दूसरी चैनल पे तीन साढ़े तीन, अब केएस वाले पे तीन साढ़े तीन हज़ार और एसएसबी वाले पे 10,000 सब्सक्राइबर मेरे हिसाब से अभी तक हो गए होंगे। तो मैं आपको लिंक इस टाइम दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और जब मैं बताऊं लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा टेलीग्राम की। और जिन बच्चों को ये पता ही है वो बताएंगे कि हमें ये ट्रिक पता है, जिनको नहीं पता वो उनको मैं सिखाऊंगा फिर एक छोटा सा वीडियो बना के, क्योंकि इस ट्रिक से टाइम बचेगा और बैंकिंग में टाइम ही सब कुछ है, टाइम ही सब कुछ है। ये सारे कंसेप्ट से related to equality, inequality. Bye, मैं काफ़ी थक गया, बाय।